तो गाइस एक और मस्त साधन GTA 5 में एंड आज देख लो यार, हमने दोबारा से एक कबाड़ा सी बुलडोजर ले आई है, क्योंकि भाई shinchan और चॉप ने हमसे मांगा है एकदम ही कबाड़ी सी गाड़ी। एंड देख सकते हो यार, इससे खराब गाड़ी तो और कुछ हो नहीं सकती। इसमें देखो यार, चारों तरफ यार रस्ट लगा हुआ है। इसके भाई बस ये आगे वाले बुलडोजर ये काम तो कर रहे हैं जो भाई किसी भी कार को उठा के फेंक सकते हैं, लेकिन इसका स्पीड आप लोग देखो कितना ज्यादा स्लो है। एक मिनट भाई, मैं इसका आप लोगों को एक ट्रायल करके दिखाता हूँ। जैसे देखो भाई सामने यहाँ एक कार आ रही है, तो इसे हम लोग उठा के फेंकते हैं और ये क्या हुआ यार, हम लोग तो इसी के ऊपर चढ़ गए। गाइस यार इसकी व्हील्स आप लोग देखो इतने ज्यादा तगड़े हैं ना सही में। एंड यहाँ पे एक बार फिर से मैं ट्राई करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे एकदम नीचे हम लोग इसे लाए एंड इसे देखो भाई कैसे हमने उठा दिया। चलो जो भी हो यार, अभी हम लोग इसे जल्दी से ले चलते हैं अपग्रेड करने के लिए। एंड आज हमारे पास फिर से आएगी यार एक मस्त सी गॉड व्हीकल। तो गाइज इसका इतना ज्यादा स्लो स्पीड है कि भाई यार वहां पहुंचते पहुंचते बहुत देर हो जाएगी। वैसे आप लोग अगर ध्यान दो तो भाई इसमें कुछ भी बचा नहीं है, सामने का हेडलाइट वगैरह सब खत्म है। एंड भाई इसमें और क्या है दिखाने लायक, इंजन देख सकते हो ऐसे खुला हुआ है भाई, यहाँ पे सब कुछ खराब हो चुका है। एंड गाइस उधर आप लोग देख सकते हो वो भाई अपग्रेडिंग वाला पोर्टल लगा हुआ है और मेरे ख्याल से ये अपग्रेडिंग के साथ साथ टेलीपोर्टिंग वाला भी है। फिर तो यार बहुत ही अच्छी बात है, हम लोग भाई यार घूमते भी रहेंगे इधर उधर और हमारी ये बुलडोजर भी अपग्रेड हो जाएगी। एंड ये देख लो shinchan, मैंने ले आ दी है इस शानदार सी बुलडोजर को जो भाई एकदम खराब हो चुकी है। चलो एक बार हम लोग इस पे से नीचे उतारते हैं। एंड अब देखो भाई यहाँ देख रहे हो यार इंजन पूरा खत्म है यार, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है एंड बहुत गंदी सी है यार अंदर से भी।
तो चलो यार फ्रैंकलिन भैया इसे भी आप अपग्रेड कर दो।
बिल्कुल भाई तुम्ही ने मंगाई थी इतनी खराब व्हीकल, इसलिए मैं इतनी ज्यादा टूटी फूटी लेके आया हूँ।
फ्रैंकलिन भैया तो चलो फिर अपग्रेड करके गॉड व्हीकल लेते हैं।
हाँ भाई चलो बिना देरी किए जल्दी से अपग्रेड करते हैं हम लोग। एंड गाइस आप लोग जल्दी से वीडियो पे लाइक कर दो।
बिल्कुल भाई लाइक एंड सब्सक्राइब करना तो मत भूलना।
तब तक हम लोग यहाँ से जंप लगाते हैं।
वैसे फ्रैंकलिन भैया ये कितनी ज्यादा धीरे चल रही है।
तो चलो फिर यार लगा देते हैं यहाँ से जंप। वैसे यार इसका स्पीड इतना ज्यादा स्लो है। एंड ये गाइस हमारे पास आई है सेकंड व्हीकल। भाई उसका तो स्पीड स्लो था ही, लेकिन इसका तो भाई मुझे लगता है कि और भी ज्यादा स्लो है। लेकिन इसके व्हील्स कितने ज्यादा बड़े बड़े से हैं भाई साहब, देख सकते हो ये एक बहुत बड़ी सी ट्रैक्टर है। एंड हम लोग ये कौन सी जगह पे हैं?
फ्रैंकलिन भैया ये तो कोई रेसिंग ट्रैक लगता है।
हाँ भाई मुझे भी लग रहा है ये कोई रेसिंग ट्रैक है, लेकिन हम लोग यार यहाँ से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हैं। ये पता नहीं कौन से हम लोग घास में आ गए हैं। एंड गाइस बड़ी मुश्किल से यार हमने बाहर निकाला है। तो shinchan चॉप बताओ भाई, क्या ये गॉड व्हीकल कह सकते हो इसे?
अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया, एक ट्रैक्टर को गॉड व्हीकल कौन कहेगा।
लेकिन भाई ये कोई आम ट्रैक्टर नहीं है, तुम देखो भाई नॉर्मल ऐसी ट्रैक्टर तो बिल्कुल भी नहीं होती है।
फ्रैंकलिन भैया फिर भी हम एक ट्रैक्टर नहीं लेने आए हैं यहाँ पे।
अच्छा चलो भाई ठीक है, हम लोग इसे अपग्रेड कर लेंगे।
एक बार भाई मैं इस रेस ट्रैक पे चला लूँ। एंड वैसे गाइस इसका आप लोग एक बार इंटीरियर देखो भाई, यहाँ से क्या ही मस्त व्यू है ना, आगे का ये बोनट कितना ज्यादा बड़ा सा है।
फ्रैंकलिन भैया ये बहुत बड़ी साइज की ट्रैक्टर है।
हाँ भाई वही तो मैं भी कह रहा हूँ, तुम लोग क्यों नहीं इसे मान लेते गॉड व्हीकल?
नहीं फ्रैंकलिन भैया, हम दोनों इसे गॉड व्हीकल नहीं मानेंगे।
तो चलो यार कोई बात नहीं, फिर हम लोग इस ट्रैक को जल्दी से कंप्लीट करते हैं एंड चलते हैं भाई अपग्रेड करने के लिए इसे। एंड गाइस ये आ चुका है पोर्टल, तो चलो लगा दें यहाँ से जंप। एंड ये रही हमारी तीसरी, वो भी एक सुपर कार।
फ्रैंकलिन भैया फिर तो यार हमारा कितना अच्छा डिसीजन था।
हाँ भाई अगर हम लोग उस ट्रैक्टर को ले लेते फिर तो भाई ये सुपर कार छूट जाती। वैसे बताओ भाई क्या कहते हो, इसे हम लोग रख ले shinchan?
फ्रैंकलिन भैया मेरी तरफ से तो यस है।
अरे भाई फिर क्या बात है यार, हम लोग इसे मतलब रखेंगे।
नहीं फ्रैंकलिन भैया मुझे ये कार नहीं पसंद है।
भाई चॉप यार ये इतनी अच्छी तो लग रही है भाई यार, इसके हेडलाइट्स देखो कितने मस्त से हैं, इसका आगे का ये देखो ग्रिल कितना ही सही लग रहा है। एंड ऊपर से भाई ये एक फरारी कार है।
फ्रैंकलिन भैया ये मुझे ओल्ड मॉडल जैसी लग रही है।
भाई यार मुझे तो ये एकदम परफेक्ट लग रही थी और यहाँ तक कि shinchan को भी, लेकिन यार गाइस चॉप को ये नहीं अच्छी लग रही, इसका मतलब कि भाई इसे भी हमें अपग्रेड करना ही पड़ेगा।
हाँ फ्रैंकलिन भैया चलो जल्दी से इसे भी अपग्रेड कर दो।
भाई यार वैसे आप लोग एक बार इंटीरियर इसका देख लो, मुझे तो यार सही लग रही थी, shinchan को भी सही लग रही थी, लेकिन ये चॉप का बच्चा ना कभी यार हम लोग की बात मान ही नहीं सकता है। तो चलो फिर यार लगा देते हैं यहाँ से जंप एंड लेते हैं नेक्स्ट कार। एंड गाइस ये आ गई है हमारी फोर्थ कार एंड ये तो यार दोबारा से एक फरारी आई है। गाइस इसका ऊपर का देखो यार, ये रूफ कितना मस्त लग रहा है।
फ्रैंकलिन भैया ये कहाँ मस्त लग रहा है, ऊपर का रूफ जैसे लग रहा है प्लास्टिक का है।
भाई यार उतनी फिनिशिंग नहीं है, लेकिन भाई रूफ अच्छा तो लग रहा है यार। पता नहीं भाई तुम लोगों को कैसे ये कार खराब लग रही है।
फ्रैंकलिन भैया इसमें खराबी ये है कि इसका रूफ नहीं अच्छा है, बाकी सब कुछ अच्छा लग रहा है।
वैसे गाइस आप लोग इसका एक बार इंटीरियर देखो एंड ऊपर ऐसा तो लग रहा है भाई की कोई पन्नी सी चढ़ी हुई है, भाई अच्छी सी कोई फिनिशिंग नहीं है इसमें। वैसे आगे का ये ग्रिल देख लो यार, आगे मस्त लग रहा है, इसके व्हील्स ग्रीन कलर के हैं भाई, सब कुछ सही है, बस इसका रूफ अगर सही रहता तो हम लोग उसे ले सकते थे। तो चलो यार फिर क्या करते हैं यार, अपग्रेड कर लेते हैं और लेते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट व्हीकल को। shinchan चॉप तुम लोग कह रहे हो ना इसे बदलने को,
हाँ फ्रैंकलिन भैया हम दोनों इसे नहीं पसंद करते हैं।
तो चलो फिर यार लगा देते हैं यहाँ से जंप एंड लेते हैं नेक्स्ट कार। एंड ये रही अपनी फिफ्थ कार।
फ्रैंकलिन भैया ये तो एक सुपर कार है।
हाँ भाई सुपर कार है, लेकिन यार ये कितनी ज़्यादा सही लग रही है भाई साहब, इसका स्पीड भी बहुत ज़्यादा मस्त है, देख रहे हो यार कितनी ज़्यादा तेज़ी से ये चल रही है।
फ्रैंकलिन भैया चलो इसे हम लोग मान लेते हैं गॉड व्हीकल।
पर एक दिक्कत है भाई,
फ्रैंकलिन भैया मुझे तो कोई भी दिक्कत नहीं लग रही।
भाई इसके व्हील्स देखो यार, ये तो पूरे यार लोहे के बने हुए हैं ऐसा लग रहा है, इसमें कोई रबड़ है ही नहीं मतलब कि भाई इसमें बहुत बेकार हमारा राइड होने वाला है।
फ्रैंकलिन भैया ये तो सुपर कार है, ये रेसिंग ट्रैक्स पे चलेगी।
लेकिन भाई हमें तो यार जाना रहेगा इधर उधर। एंड देख सकते हो भाई ये ऊपर से टूटा हुआ है क्या?
फ्रैंकलिन भैया मुझे भी लग रहा है ये ऊपर से ब्रोकन है।
भाई यार मुझे लगता है इसे अपग्रेड करना चाहिए। क्यों चॉप, तुम क्या कहते हो?
फ्रैंकलिन भैया मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही थी।
भाई मतलब कि यार तुम दोनों को ही अच्छी लग रही है, बस मुझे नहीं अच्छी लग रही है। गाइस आप बताओ यार, आप इसे गॉड व्हीकल मान सकते हो? मेरे ख्याल से भाई गॉड व्हीकल तो हम लोग इसे नहीं कह सकते। एक बार इसका हम लोग गेट ओपन करते हैं। एंड आज फरारी की कार्स बहुत सारी आ रही हैं यार, पता नहीं क्या बात है। भाई तीसरी कार है ये फरारी की मेरे ख्याल से, लेकिन बस इसमें भाई व्हील्स का दिक्कत है, नहीं तो यार हम लोग इसे अपग्रेड कर लेते।
फ्रैंकलिन भैया इसमें तो तीन लोग भी नहीं बैठ पाएंगे।
हाँ भाई वैसे ये भी बात है यार, इसमें तीन सीट भी नहीं है, तो चलो यार फिर अपग्रेड कर ही लेते हैं। लेते हैं अब हम लोग नेक्स्ट कार को। एंड गाइस ये क्या आई है?
फ्रैंकलिन भैया ये तो हमारे साथ पोपट हो गया।
भाई यार पिछली वाली एक सुपर कार थी एंड ये एयरपोर्ट वाली व्हीकल क्यों आ गई हमारे पास?
फ्रैंकलिन भैया इसीलिए मैं कह रहा था आपसे कि रख लो।
भाई यार यहाँ पे यार मेरी गलती की वजह से ये कबाड़ी सी कार आ चुकी है। अब भाई ऐसा ना हो यार कि अगली बार हम लोग अपग्रेड करें और फिर कोई और ख़राब व्हीकल आ जाए।
फ्रैंकलिन भैया लेकिन हम तो इसे बिल्कुल भी नहीं रखना चाहते।
लेकिन भाई ये कोई नॉर्मल गाड़ी नहीं है, ऐसे भाई बड़ी व्हील्स वाली नहीं चलती है एयरपोर्ट पे, पर फिर भी यार हम इसे लेके थोड़ी कहीं जाएंगे। भाई ये देख सकते हो यार यहाँ पानी में तो चल सकती है आराम से। एंड इसीलिए शायद से हम लोग इस दलदल में आए हैं इस टेलीपोर्टिंग मशीन के साथ। वैसे गाइज इसे मैं यार कतई नहीं रखने वाला, इसे अपग्रेड करेंगे हम लोग एंड देखते हैं भाई अगली आखिर क्या मिलती है।
हाँ फ्रैंकलिन भैया चलो जल्दी से अपग्रेड करो, हम तीनों को ये बिल्कुल नहीं पसंद है।
तो चलो फिर यार हम लोग यहाँ से लगाते हैं जंप, लेते हैं नेक्स्ट, देखते हैं क्या मिलता है। एंड ये रही भाई हमारी नेक्स्ट व्हीकल।
एंड ये तो फ्रैंकलिन भैया एकदम ही एक गॉड व्हीकल लग रही है।
भाई सच में यार ये कितनी ज़्यादा सही लग रही है, इसे तो हम लोग ज़मीन पे भी ड्राइव कर सकते हैं एंड चाहे तो लेके उड़ भी सकते हैं। ये क्या ही कमाल की कार आई है यार हमारे पास। ये कार है या फिर एरोप्लेन है, इसे क्या कहें हम लोग।
फ्रैंकलिन भैया आप तो एयरपोर्ट पे हो, जल्दी आओ हमें बैठाने के लिए।
हाँ भाई यार मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया यार कार को देख के। एंड गाइस इसमें ये देखो खतरनाक सा बूस्टर भी है जिससे भाई ये और भी तेज जा सकती है।
फ्रैंकलिन भैया तो आओ अब हमें भी तो बैठाओ।
एंड ये देख लो गाइस हमने यहाँ पे ले आ दिया है इन लोगों के पास। एंड अब हम लोग इसे यार ड्राइव कर सकते हैं। एंड पहले आपने देखा होगा कि हम लोग इसे उड़ा सकते थे एंड अभी देख सकते हो ये सिर्फ ड्राइव की जा सकती है। मतलब भाई इसमें दोनों ही फीचर है, हम इसे ड्राइव भी करें या फिर हम इसे उड़ाएं हवा में। तो चलो यार भाई आ जाओ अब तुम दोनों भी फटाफट इस पर बैठ जाओ भाई। लेकिन इसका ब्रेकिंग सिस्टम थोड़ा सा कम है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है यार, हम इसे जैसे तैसे चला लेंगे। ये मुझे सबसे मस्त लग रही है। और तुम दोनों बताओ भाई तुम लोगों को कैसी लग रही है?
फ्रैंकलिन भैया इससे अच्छी कार तो हो ही नहीं सकती, ये अब तक की बेस्ट गॉड कार है।
तो चलो भाई बैठ जाओ तुम दोनों, हम लोग इसे लेके फटाफट उड़ते हैं। एंड ये देख लो भाई यहाँ पे हम तीनों बैठ चुके हैं इस पे। एंड चलो भाई अब इसे हम लोग टेक ऑफ करते हैं। तो ये देखो भाई साहब अब हम लोग इसे लेके निकल चुके हैं हवा में। इसके यार नीचे के इतने छोटे छोटे से व्हील्स हैं एंड मेरे ख्याल से ये जो यार नीचे चार फैंस है ना, इसी के वजह से ये यार उड़ रही है। एंड देख रहे हो यार ऐसा लग रहा है कोई फ्यूचरिस्टिक टाइप की कार है ये। एंड इसमें भाई सच में यार चलाने में बहुत मजा आ रहा है। बस भाई कोई साइड से नीचे ना गिर जाए, क्योंकि भाई इसमें यार कोई रूफ नहीं बना हुआ है, पूरा ओपन है। तो चलो भाई अब आप लोग बताओ कि आपको ये कार कैसी लगी। मेरी तो भाई ये फेवरेट बन चुकी है अब तक की सबसे बेस्ट गॉड कार।
हाँ दोस्तों, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ।
और गाइस अब एक और ऐसे अमेजिंग वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye.